जय श्री कृष्णा दोस्तों, कैसे हैं आप? अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, अपने घरों में खुश होंगे। आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपके ही यूट्यूब चैनल पर। जैसे कि आप जानते हैं कि मैं आपके लिए बहुत ही अचूक से उपाय, बहुत ही सरल और सटीक से टोटके लेकर आती हूँ। इनको करने से आपके जीवन में जो भी परेशानी आ रही है, आप उससे निजात पा सकते हैं। आज का जो मैं उपाय या टोटका लेके आई हूँ, बहुत ही सरल है, बहुत ही आसान सा ये टिप्स है। आप इसे करके देखिए। यकीन मानिए कि अगर आपके घर में किसी भी तरह की नेगेटिविटी है या लड़ाई झगड़े बहुत ज़्यादा बढ़ चुके हैं, आर्थिक स्थिति की कोई भी परेशानी है या बच्चे खोए खोए से लगते हैं, मायूस से हो गए हैं, किसी भी काम में उनका मन नहीं लगता है, किसी भी क्षेत्र में हाथ डालते तो सफलता प्राप्त नहीं होती, मांगलिक कार्य रुक चुके हैं, विवाह संबंधी बच्चों के जीवन में अड़चने आ रही है, रिश्ते तो बहुत आते हैं मगर बात नहीं बन पाती। आपको ऐसा महसूस होता है कि घर में नज़र दोष है, किसी की नज़र लग चुकी है, किसी भी कार्य में सफलता नहीं मिल रही है, घर में सुख शांति नहीं है, लड़ाई झगड़े बढ़ते चले जा रहे हैं, कारोबार में बरकत नहीं हो रही है, बच्चों के विवाह में बहुत अड़चने आ रही हैं, रिश्ते आए आते आते दरवाजे से चले गए, बात ही नहीं बन पा रही है। तो ऐसे में जब आपको महसूस हो रहा है तो आप ये एक छोटा सा उपाय करके देखिए। बहुत से हमने उपाय कर लिए, सूर्य का उपाय कर लिया, शनि का उपाय कर लिया, मंगल दोष का उपाय कर लिया, बृहस्पतिवार का उपाय कर लिया, उपाय कर लिए, मगर अगर नज़र दोष है तो आप जितने भी उपाय कर लीजिए कोई भी काम नहीं करता। एक बार आपने ये नज़र दोष का उपाय तो अवश्य करना है, उसके बाद आप फिर उपाय करिए, बाकी फिर सारे के सारे उपाय काम करते हैं। मगर कोई भी कार्य करने से पहले आपको उस कार्य में विश्वास होना चाहिए। विश्वास के साथ कार्य कीजिए, आपको हमेशा सफलता मिलेगी। कई बार ऐसा होता है ना, बच्चों को किसी ने देख लिया, वो आपके बच्चे तो बहुत अच्छे हैं, अच्छे रिश्ते आएंगे, बस नज़र लग गई, पता ही नहीं चलता कब नज़र लग गई। आपके बच्चे तो बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छी नौकरी मिलेगी, मगर मिल ही नहीं रही, रिश्ते बन ही नहीं रहे, बात बनते बनते बिगड़ जाती है। तो आप ये उपाय करके देखिए, बहुत ही छोटा सा, बहुत ही अचूक सा ये उपाय है। लौंग, जी लौंग से मैं आज आपको एक ऐसा उपाय, ऐसा टोटका बताने जा रही हूँ कि बहुत ही सरल। आपने करना क्या है, आपकी रसोई घर में ये लौंग मिल जाती है। आप नौ लौंग ले लीजिए, फूल वाली चाहिए, टूटी फूटी बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। आप लौंग लेके अपने बच्चे के सर से सात बार इसे वार कर क्लॉकवाइज किसी चौराहे पे फेंक आइए। अगर बच्चे किसी काम के वश बाहर गए हुए हैं तो आप उनकी फ़ोटो पर भी सात बार इसे वार के चौराहे पे फेंक आइए। आपने ये कार्य वीरवार और रविवार के दिन शाम के समय करना है। और दूसरा बहुत ही अचूक ऐसा टोटका, नज़र दोष की पोटली। नज़र दोष की पोटली, जी हाँ, आप ये पोटली अपने मेन गेट, एंट्रेंस गेट पे बांध के देखिए। अगर आपके घर में जो भी नेगेटिविटी अंदर आती है वो सारी बाहर चली जाएगी, घर में पॉजिटिविटी ही आएगी, सकारात्मक ऊर्जा ही रहेगी घर में। और अगर किसी की नज़र दोष है वो भी सारी दूर हो जाएगी। तो ये पोटली आप बना कर देखिए और अपने एंट्रेंस गेट पे लगा के देखिए, बहुत ही काम करती है, वास्तुशास्त्र के अनुसार भी और हमारे धार्मिक शास्त्रों के अनुसार भी। बहुत ही सरल है। आपने करना क्या है, एक काले रंग का सूती कपड़ा लेना है।
या आपको काला मिल जाए तो अच्छी बात है, नहीं तो आप सफ़ेद कपड़ा भी ले सकते हैं। आपने कपड़ा ले लिया, अब आपने करना है कि समुद्री नमक होता है काला नमक, आपने वो नमक पिसा हुआ नहीं चाहिए, टुकड़ों में चाहिए, तो आप वो काला नमक ले लीजिए। और आपको राई चाहिए, 21 दाने राई के, वो ले लीजिए। और साथ में आपको चाहिए फिटकरी, फिटकरी के थोड़े से टुकड़े ले लीजिए। और आपको चाहिए नौ लौंग, साबुत चाहिए, फूल वाली होनी चाहिए, टूटी फूटी बिल्कुल भी नहीं चाहिए। आपने ये चीज़ें ले ली और इसके अंदर आपने दो कपूर की टिक्की रखनी है। अब आप इस पोटली को बांध लीजिए। कपड़ा आपको काला मिले तो अच्छी बात है, नहीं तो आप सफ़ेद भी ले सकते हैं। आपने पोटली बांध ली, ये जिस दिन आपने कार्य करना है वह दिन होगा शनिवार का दिन। आपको शाम के समय सूर्य अस्त के बाद ये कार्य करना है। आपने अपने घर के जितने भी सदस्य हैं सबका इसमें हाथ लगा लीजिए, या तो आप सात बार सबके सर से वार लीजिए, अपने सर से भी वार लीजिए और अपने एंट्रेंस गेट पे आपने ये बांध देनी है। अंदर की तरफ से बांधनी है, बाहर की तरफ से नहीं बांधनी, अंदर की तरफ से आप इसे बांध दीजिए। एक महीना आपने इसको वहीं पे बंधे रहने देना है। फिर शनिवार के दिन आपने फिर इसे बदलना है। आप क्या करेंगे कि इसे सुबह में उतार लीजिए, एक महीने के बाद चालीस दिन हो जाते हैं जब आप उतार लीजिए। उतार के आप इसे शनिवार के दिन ही इसे आप ले जाके बहते पानी में छोड़ दीजिए, नहीं तो आप पीपल के वृक्ष के पास आसपास कहीं मिट्टी खोद के इसे दबा दीजिए। फिर आपने इसी तरह एक नई पोटली फिर से बना लेनी है। सारी सामग्री आप उसमें फिर से डाल लीजिए और डाल के अपने एंट्रेंस गेट पे लगा दीजिए। आप यकीन मानिए कि आपके एक महीने के अंदर जो भी नज़र दोष है या जो भी किसी ने करा कराया है या कोई भी बुरी बला है, वो सारी की सारी दूर हो जाएगी, सारी नेगेटिविटी दूर हो जाएगी। बच्चे जो खोए खोए से मायूस से होते हैं वो खुश रहने लगेंगे। वो जिस भी कार्य में, जिस भी क्षेत्र में जाएंगे उन्हें वहां पे सफलता ही प्राप्त होगी। आप ये उपाय करके देखिए, ये पोटली जादू की पोटली है, नज़र दोष की ऐसी पोटली कि आप इसे एक बारी गेट पे लगा के बांध के देखिए कि आपके घर की जो भी नेगेटिविटी है सारी की सारी दूर हो जाएगी। बहुत ही सरल, बहुत ही आसान सा ये उपाय और टोटका है। और तीसरा आपने करना क्या है, लौंग। जी हाँ, आप नौ लौंग ले लीजिए। जैसे कि मैंने आपको बताया, आप शनिवार के दिन एक सरसों के तेल का दीपक ले लीजिए, उसमें आपने नौ लौंग डालनी है बच्चे के सर पे से वार के, और ये ले जाके आपने पीपल के वृक्ष के पास जला देना है। बच्चों की जो भी मनोकामना है, वो जिस भी क्षेत्र में जा रहा है उसे सफलता नहीं मिल रही है तो उसे सफलता मिल जाए, या उसको नौकरी मिल जाए अच्छी, उसके अच्छे घर में विवाह हो जाए, या विवाह संबंधी जो भी अड़चने हैं, जो भी बुरी नजर या नजर दोष है वो सारी दूर हो जाए। आपने ऐसी प्रार्थना करते हुए ये दिया जाके आपने पीपल के वृक्ष के पास जला के चुपचाप चले आना है, पीछे मुड़ के नहीं देखना है, किसी से बात नहीं करनी है, कोई आपको टोके तो आपने उसका जवाब नहीं देना है, सीधा अपने घर आ जाना है, किसी से बोलना नहीं है। तो आप ये उपाय करके देखिए, बहुत ही काम करते हैं और इतने सरल, इतने आसान है कि इसको करने में आपको कोई परेशानी नहीं है ज़्यादा। अब मुझे आगे दीजिए, मैं फिर आऊँगी इसी तरह के सरल और आसान से उपाय लेके। जय श्री कृष्णा दोस्तों।